Hello and very warm welcome to TV ka Pataka, your one stop destination for all entertainment news. Well दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisi ke pyaar mein में अब होने वाला है सबसे बड़ा आमना सामना। जी हाँ, ishan की माँ टकराने वाली है अक्का साहेब से। एक माँ कहेगी अपनी बड़ी जेठानी से कि आखिर किस हक से मारा मेरे बेटे को thappad। जी हाँ, अभी तक Isha चुप थी, Isha कुछ भी नहीं कह रही थी, उसकी लाख बेइज्जती हुई, उसके बेटे ने उसकी बेइज्जती की, लेकिन तब भी वो चुप रही। लेकिन बात जब बच्चे पर आ जाती है तो हर माँ रौद्र रूप ले लेती है और किसी से भी भिड़ने के लिए तैयार हो जाती है। कोई भी एक माँ की ताकत और माँ के प्यार की तुलना बराबरी कभी भी नहीं कर सकता। इसीलिए आज जब शांतनु वापस जाकर बताएगा कि किस तरीके से surekha ने ishan को बिना किसी बात के सिर्फ और सिर्फ जलन और गुस्से में आकर एक जोरदार तमाचा मारा, तो ऐसे में Isha अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाएगी और सीधा पहुंचेगी भोसले परिवार के पास और वहां जाकर अपने बच्चे को बचाएगी और पूछेगी कि आखिर क्यों मारा मेरे ishan को thappad, आप होती कौन है मेरे ishan पर हाथ उठाने वाली। अब ऐसे में दोस्तों ishan भी सामने खड़ा होगा और लाजमी है ishan जो Isha है उसके खिलाफ ही जाएगा, अपनी अक्का साहेब surekha का साथ देगा। लेकिन ऐसे में Isha जो आज तक सारी बातों को सहती आई, कभी भी उसने सच नहीं बताया, आज surekha के सामने surekha का मुंह बंद कर देगी Isha, सच बताएगी, सब कुछ कहेगी, बचपन से लेके आज तक जो जो गलतफहमियां, जो जो झूठी बातें ishan के मन में surekha ने डाली, राव साहेब ने डाली, उन सब के बारे में साफ कर देगी Isha और बताएगी कि कैसे बचपन में बेटा मैं तुझे अपने साथ ले जाना चाहती थी, लेकिन तुझे इसलिए नहीं ले जा पाई क्योंकि इन्होंने मुझे ऐसा करने नहीं दिया। बचपन में मैं कितनी बार तुझसे मिलने आई, लेकिन इन्होंने मुझे तुझसे नहीं मिलने दिया। अगर ये इतनी ही अच्छी है, इतनी ही अच्छी परवरिश दे सकती हैं, तो कहाँ है इनका खुद का सगा बेटा चिन्मय? क्यों नहीं रहता इनके साथ? क्यों विदेश में है? क्यों एक बार भी अपनी बीवी को देखने, इस घर को देखने के लिए नहीं आता? ऐसे में ishan को समझ में आएगा कि उसकी माँ जो कुछ भी कह रही है वो सच है। Isha की आंखों से आंसू निकल आएंगे और बताएगी वो रोते हुए कि किस तरीके से एक माँ अपने बेटे के लिए इतने सालों तक तड़पी है। और समझ में आएगा ishan के कि उसने कितनी बड़ी गलती की और अपनी माँ के गले लगकर ishan रोने लगेगा। कहानी में आने वाले इस नए ट्विस्ट के लिए आप लोग कितने एक्साइटेड हैं, कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लें।